हरिद्वार में अवैध खनन करने का तरीका बदलता हुआ दिख रहा है। झोटा बुग्गी से रेत गंगा से बाहर निकाला जा रहा है और उसके बाद ट्रैक्टरों में भरकर उसे सप्लाई किया जा रहा है। जबकि जगजीतपुर से भोगपुर तक गंगा में खनन प्रतिबंधित है, बावजूद इसके झोटा बुग्गी से गंगा में अवैध खनन का काम धड़ल्ले से चल रहा है। सैकड़ों बुग्गी इस अवैध खनन के कारोबार में लगी हैं। अब चूंकि ये बुग्गियां रेत निकालने का काम जिस इलाके में कर रही हैं वो राजस्व के अंतर्गत आता है, इस वजह से वन विभाग के हाथ बंधे हुए हैं और वो इन पर कोई कार्रवाई नहीं कर पा रहा। हालांकि जब रेत ट्रैक्टर ट्रॉली में भरकर रोड पर आता है तब वन विभाग अपनी कार्रवाई कर ट्रैक्टर को पकड़ लेता है। ये ट्रैक्टर भी कुछ ऐसे ही पकड़ा गया है। ट्रैक्टर मिस्सरपुर से रेत भरकर लक्सर की ओर जा रहा था, तभी पंजनहेड़ी गांव में इसे वन विभाग की टीम ने पकड़ लिया। वन विभाग के अधिकारी से जब मामले पर पूछताछ की तो उन्होंने भी अटपटा सा जवाब देकर टालने की कोशिश की। आए दिन अवैध खनन के मामले जाहिर तौर पर अच्छे संकेत नहीं हैं और इनके द्वारा खनन माफिया धीरे धीरे आसपास के इलाकों में अपनी मजबूत पकड़ बनाते जा रहे हैं। हरिद्वार से Newz Studio के लिए अर्चना धींगरा की रिपोर्ट।